नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की क्लास में। तो आज है करवा चौथ। जिन लड़कियों ने करवा चौथ का व्रत रखा हुआ है उनको मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। मैंने भी व्रत रखा है, लेकिन मैंने सोचा कि एक छोटी सी थ्योरी कर लेते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर हम HTET की बात करें, HTET की बात करें तो HTET में बहुत ही थोड़ा समय रह गया है। मैं चाहती हूँ कि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके। जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उनको हम पहले कवर कर लें, यहाँ से कंफर्म प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये एक छोटी सी थ्योरी है, आसान सी थ्योरी है, प्रश्न जहाँ से आ जाता है, प्रश्न आने की संभावना रहती है, ठीक है। तो क्या है ये theory? The theory of self actualisation किसने दी है? अब्राहम एच मैस्लो ने दी है। कब दी है? 1954 में दी है। आपको ये सन याद रखना है, अब्राहम मैस्लो का नाम याद रखना है और इस थ्योरी का नाम याद रखना है, ठीक है। ऐसा भी पूछा जाता है कि मैस्लो का आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत या आत्मसिद्धि का सिद्धांत, या आप कह सकते हैं स्वयं यथार्थीकरण का सिद्धांत, ठीक है। ये सारे ही नाम आपने याद रखने हैं। यह सिद्धांत अभिप्रेरणा से संबंधित है। यह सिद्धांत अभिप्रेरणा से संबंधित है। मैस्लो ने शारीरिक आवश्यकता को पहली आवश्यकता माना है अपने इस सिद्धांत में, और ये पांच स्टेप में सिद्धांत दिया है, ठीक है। ये सिद्धांत मैस्लो ने पिरामिड की शेप में दिया है। इस प्रकार से पिरामिड की शेप में ये सिद्धांत दिया है। सबसे नीचे इसने रखा है, मतलब कि नंबर एक पर शारीरिक शारीरिक आवश्यकता सबसे नीचे रखा है, शारीरिक आवश्यकता, ये आप पहले नंबर पे कह सकते हैं। दूसरे नंबर पे है सुरक्षा, दूसरे नंबर पे है सुरक्षा। तीसरे नंबर पे है स्नेह संबंध, समझाऊंगी ये क्या होता है, किस प्रकार से माना है। उसके बाद है आत्म सम्मान, आत्म सम्मान, और सबसे ऊपर क्या है? आत्म सिद्धि, आत्म सिद्धि। तो इस प्रकार से पिरामिड की शेप में ये सिद्धांत दिया है मैस्लो ने। जो मैस्लो है वो कहता है कि सबसे पहले हमारी जो आवश्यकता होती है वो शारीरिक आवश्यकता होती है, जैविक आवश्यकता होती है। शारीरिक आवश्यकता में क्या, जैसे भूख <coughs> सॉरी भूख, प्यास, नींद, ठीक है, विश्राम, ये सब चीज़ें हैं जो हमारी प्राथमिक आवश्यकताएं कह सकते हैं, जैविक आवश्यकताएं कह सकते हैं, या हमारी पहली आवश्यकता कह सकते हैं। क्योंकि जो इंसान है, व्यक्ति को सबसे पहले अपनी जो शारीरिक ज़रूरत को पूरा करना होता है। उसके बाद जब शारीरिक ज़रूरत पूरी हो जाती है, ठीक है, तो सेकंड नंबर पे सेकंड नंबर पे क्या है, उसको चाहिए सुरक्षा। अब भाई पेट भर गया, खा पी लिया, ठीक है, पेट भर गया, खा पी लिया, यहाँ पर शारीरिक आवश्यकता हो गई। तो दूसरे नंबर पे क्या है, अब उसे रहने के लिए आंधी तूफान, बाहर के किसी भी प्रकार के डर से क्या चाहिए, उसे सुरक्षा चाहिए, ठीक है। सुरक्षा मिल गई, अब जब सुरक्षा भी मिल गई, पेट भी भर गया, सुरक्षा भी मिल गई, तो उसे क्या चाहिए, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज में ही उसका विकास होता है रहता है, तो उसे चाहिए स्नेह संबंध। तीसरे नंबर पे आते हैं स्नेह संबंध, तो उसे क्या चाहिए, अब स्नेह संबंध चाहिए, जिसके लिए क्या करेगा, शादी वादी कर लेगा, ठीक है। उसके बाद जब शादी हो गई तो भी उसको सम्मान चाहिए, क्या चाहिए, आत्मसम्मान भी चाहिए, तो उसको मिल गया आत्मसम्मान। जब उसको आत्मसम्मान भी मिल गया तो हो गई उसकी आत्म सिद्धि, ठीक है। क्या समझे, सबसे पहले यो मैस्लो कहता है कि जो हमारी जैविक आवश्यकता है, शारीरिक आवश्यकता है, भूख प्यास नींद विश्राम काम, ये सब हमारी पहली आवश्यकता है, ठीक है। सबसे पहले हमारी ये आवश्यकताएं पूरी होनी चाहिए। जब हमारी ये आवश्यकताएं पूरी हो जाती हैं तो उसके बाद हमें चाहिए सुरक्षा, ठीक है। सुरक्षा भी मिल गई तो हम मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, तो उसे स्नेह संबंध चाहिए इस जीवन को जीने के लिए। अब स्नेह संबंध बन गए, रिश्ते बन गए, शादी हो गई, रिश्तेदारियां पड़ गई, तो आत्मसम्मान चाहिए। जब आत्मसम्मान मिल गया तो हो गई आत्म सिद्धि, ठीक है। इस प्रकार से जो मैस्लो ने ये सिद्धांत दिया है। फिर उसने जो पहली आवश्यकता बताई है, ठीक है, जो पहली आवश्यकता क्या बताई है, आपसे पूछा जा सकता है कि मैस्लो ने जो पहली आवश्यकता बताई है वो क्या बताई है, तो वो शारीरिक आवश्यकता, शारीरिक संबंधी जो हमारी आवश्यकता है वो पहली हमारी आवश्यकता है, जैविक आवश्यकता। उसके बाद जो शारीरिक आवश्यकता है, ठीक है, वो क्या है, पहली आवश्यकता है। ये पहली आवश्यकता, ये ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं, ये नोट करना है, ठीक है। पहली आवश्यकता है, अगर हम शारीरिक आवश्यकता और आवश्यकता और सुरक्षा को आ, मिला के कहें तो ये दोनों जो आवश्यकताएं हैं, सुरक्षा और शारीरिक आवश्यकता, इसे कहा गया है अस्तित्व संबंधी आवश्यकता। अस्तित्व संबंधी आवश्यकता कहा गया है। ये पूछा जा सकता है कि अस्तित्व संबंधी आवश्यकता कौन कौन सी हैं, तो सुरक्षा और शारीरिक आवश्यकता, ठीक है, ये दोनों होगी अस्तित्व संबंधी। और ये जो तीनों हैं, ठीक है, ये विकास करने के लिए जरूरी है, ये विकास संबंधी आवश्यकता है, ये विकास संबंधी आवश्यकता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि जो उच्च स्तर है, इस सिद्धांत का उच्च स्तर है, तो वो ये दोनों, ठीक है, आत्मसम्मान और आत्मसिद्धि, ये उच्च स्तर है, ये उच्च स्तर है, ठीक है, ये उच्च स्तर है इस सिद्धांत का। और ये तीनों रह गया, ये निम्न स्तर है, ये निम्न स्तर है। ये इस प्रकार से आपको नोट करना है कि ये क्या है, निम्न स्तर है।
पहली आवश्यकता शारीरिक आवश्यकता, शारीरिक आवश्यकता और सुरक्षा ये क्या है? ये है हमारी अस्तित्व संबंधी आवश्यकता, ठीक है। ये हमारी आवश्यकता है अस्तित्व संबंधी, ठीक है। जो ये तीनों आवश्यकताएं हैं, ये तीनों आवश्यकताएं विकास संबंधी आवश्यकताएं हैं, ठीक है। जो उच्चतर स्तर है इनका वो है आत्मसिद्धि और आत्मसम्मान, और निम्नतर स्तर पूछा जाए तो शारीरिक आवश्यकता, सुरक्षा और स्नेह संबंध। उम्मीद है ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी, ठीक है। तो मिलते हैं एक अच्छी सी थ्योरी में नेक्स्ट क्लास में करेंगे। इसी प्रकार से साइको का जो हमारा बैच है चलता रहेगा, कंप्लीट साइको और इसके बाद padagogy सब कुछ पढ़ेंगे, ठीक है। जो बच्चा चैनल पर पहली बार आया है चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.